Hey guys, welcome SSC IQ YouTube channel. SSC IQ YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम 16 जनवरी का current affairs GK देखेंगे। Current affairs काफ़ी इम्पोर्टेंट होते हैं एग्ज़ाम के लिहाज से, काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इनसे कुछ ना कुछ क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, which organisation has adopted which organization has adopted 100 Atal Tinkering Labs across the country? किस संगठन ने देश भर में 100 अटल टिंकरिंग लैब्स को अपनाया है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपका जो ऑप्शन करेक्ट है वो इसरो है। ठीक है, इसरो ने 100 अटल टिंकरिंग लैब्स को अपनाया है। एटीएल जिसका शॉर्ट फॉर्म है इसको अपनाया है। इनमें से 45 को इन्होंने कंफर्म कर दिया है, बाकी के बाद में करेंगे। तो इसके बारे में आपको बताया है मैंने। इनका मेन पर्पज़ क्या है, स्टूडेंट्स को बूस्ट करना, मतलब स्टूडेंट्स के माइंड में टेक्नोलॉजी विकसित करना, उनका माइंड क्रिएटिव बने, रोबस्टिंग हो, वो किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से ढूंढ सके, इसके इसी को बढ़ावा देने के लिए ये पहल की गई है, एटीएल को लाया गया है। ठीक है, इसके बारे में यही जानकारी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, what is the length of India's first double stack long haul container train? Bharat की पहली डबल स्टैक लंबी कंटेनर ट्रेन की लंबाई क्या है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है 1.5 किलोमीटर। हाँ जी, 1.5 किलोमीटर डबल स्टैक लंबी कंटेनर ट्रेन की लंबाई है 1.5 किलोमीटर। ठीक है, ये एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे ज़रूर दिमाग में बैठाएं। इसके बारे में क्या फैक्ट है, ये कब किया गया? देखिए इसका इनाग्रेशन जो है 8 जनवरी को किया गया था पीएम मोदी द्वारा, नरेंद्र मोदी जी द्वारा ये इनाग्रेशन किया गया था, वर्चुअल इनाग्रेशन था। तो यहाँ पर 306 किलोमीटर का एक लंबा कॉरिडोर, ठीक है, western dedicated freight freight corridor भी वर्चुअली इनाग्रेटेड किया गया था पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा। इसी के साथ में इसी के साथ में आपको first double stack long haul 1.5 kilometre container train भी लॉन्च की गई। इसमें सबसे बड़ी फैक्ट ये है कि ये वर्ल्ड का सबसे पहला world's first double stack long haul container train है। तो ये एग्ज़ाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर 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 दिमाग में बैठाएं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। India work to induct S four hundred system of which country? देखिए अभी जो एस फोर हंड्रेड है ये काफ़ी न्यूज़ में रहता है, हमेशा न्यूज़ में रहता है। ये है क्या एस फोर हंड्रेड का क्या सिस्टम? देखिए S four hundred anti aircraft missile है। जैसे कि कोई भी दुश्मन अगर आपकी देश पे या आपके एरिया में मिसाइल मिसाइल से हमला करता है तो ये उसको बाइकआउट कर सकता है, इसको कंट्रोल कर सकता है, उसे रोक सकता है, उसको गिरा सकता है मारकर, ठीक है। तो ये है एस फोर हंड्रेड की मारक क्षमता। और फोर हंड्रेड का मतलब यहाँ पर क्या है, ये फोर हंड्रेड का मतलब है four hundred kilometre. Four hundred kilometre से कोई भी चीज़ अगर आ रही है तो वहाँ तक का ये कंट्रोल रखता है। इसकी जो रेंज है वो फोर हंड्रेड होती है। अब इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है रसिया। रसिया ही मेन इसका उत्पादक करता है। आजकल सारी कंट्री, चाइना हुई, चाइना है और आपका तुर्की है और भी जो अदर्स कंट्रियां हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टेड है एस फोर हंड्रेड को लेके, क्योंकि इसके जैसी मारक क्षमता किसी के पास नहीं है। ये काफ़ी बढ़ चढ़कर आ गया है क्योंकि इसमें जो सर्विलांस सिस्टम है, रडार सिस्टम है, वो काफ़ी हाई लेवल का है। अब यहाँ पर मैं उसका आपको एक झलक दिखाता हूँ। यहाँ पर देखें इसमें क्या है, देखिए कैसे करता है वर्क। ये देखिए, ये जो सिस्टम है आपका, ये लॉन्ग रेंज सर्विलांस रडार है। ये क्या करेगा, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगा। देखिए यहाँ से इंफॉर्मेशन, ये जो रडार है इससे वेब्स निकलेंगी, ठीक है, और इसके रेंज में, इसके जो रेंज में है अब 400 किलोमीटर की रेंज है, मतलब 400 किलोमीटर की रेंज में अगर कोई भी दुश्मन का एयरक्राफ्ट, एरोप्लेन जो उस रेंज में हो, जैसे यहाँ पर आपको एरोप्लेन दिख रहा है, ये इसके रेंज में आया, ठीक है, इसके रेंज में आया। अगर ये दुश्मन देश का है तो ये क्या करेगा, ये इंफॉर्मेशन किसको प्रोवाइड करेगा, यहाँ से जो ये इसकी सिग्नल जाएगी वो कमांड व्हीकल को जाएगी, ठीक है। कमांड व्हीकल का क्या काम है, कमांड व्हीकल आपका क्या करेगा, टारगेट आइडेंटिफाई करके, ठीक है, और command vehicle which access potential targets. Command vehicle क्या करेगा, टारगेट को आइडेंटिफाई करेगा और ये कमांड देगा किसको, लॉन्च व्हीकल को। लॉन्च व्हीकल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है, इसके पास मिसाइल्स हैं, ये देख सकते हैं आप। ये मिसाइल क्या करेंगी, ये टारगेट को फिक्स करेंगी। अब, अब देखिए जैसे टारगेट को फिक्स किया जाता है तो टारगेट कहाँ कहाँ मूव कर रहा है, कैसे कैसे मूव कर रहा है, उसके लिए सही दिशा में जाने के लिए इंगेजमेंट रडार है जो इसको बताती रहेगी कहाँ पर आपको अपना लक्ष्य भेजना है, ठीक है। तो ये इस तरह से इस टेक्नोलॉजी पे काम करती है, काफ़ी अत्याधुनिक है, काफ़ी मॉडर्न है, काफ़ी रिलायबल है, ठीक है। तो ये एस फोर हंड्रेड का काम है। इसलिए हमारे जो देश है, भारत भी चाहता है कि एस फोर हंड्रेड हमारे देश में भी जल्द से जल्द डिलीवर हो जाए। रसिया को ऑर्डर दिया गया है, ये डिलीवरी 2021 के लास्ट तक हो सकता है कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book titled Gazing is the World of Buddhist Monks and Revolutionary in 1957? देखिए ये हैं रोमिला थापर। रोमिला थापर काफ़ी पॉपुलर है, ये लखनऊ की थी, लखनऊ की हैं और जेएनयू की एक प्रोफेसर है, रिटायर्ड प्रोफेसर है। इनका काफ़ी, इनका ये काफ़ी चर्चा में रहती हैं अपनी एंशिएंट हिस्ट्री की बुक्स को लेकर। इनकी जो बुक्स हैं इनमें काफ़ी कुछ इन्होंने बताया है हिंदू के ओरिजिन के बारे में और बहुत सारी चीज़ें जो बताई हैं इनकी, इनके विचार को लेके। और ये काफ़ी न्यूज़ में भी इस समय थी क्योंकि जो जेएनयू ने इनका सीवी मांगा था कि आप अपना सीवी सबमिट करें, तो इससे रिलेटेड काफ़ी कुछ आर्टिकल हैं इनके बारे में। अगर आप इनको इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे को कमेंट करके बताएं, मैं इनकी, इन पे पर्टिकुलर एक वीडियो बना देता हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है परमिला, रोमिला थापर, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who has developed landing gear system for UAV? देखिए किसने हाल ही में लैंडिंग गियर सिस्टम लॉन्च किया, लैंडिंग गियर सिस्टम डेवलप किया है यूएवी, यूएवी की मतलब यूएवी क्या है, यूएवी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर यू है अनमैन्ड, अनमैन्ड मीन्स मानव रहित, मानव रहित, ए फिर आर्म्ड, वी फॉर व्हीकल, मतलब मानव रहित विमान। जो मानव रहित विमान है उसका लैंडिंग गियर सिस्टम। अब मानव रहित विमान आप किसको कहोगे, जैसे ड्रोन है, ड्रोन जो है मानव रहित विमान है, इसे हम मानव रहित विमान कहेंगे, यूएवी कहेंगे इंग्लिश में, ठीक है। अब इनका लैंडिंग गियर सिस्टम देखिए, लैंडिंग गियर सिस्टम क्या है, लैंडिंग गियर सिस्टम और किसने डेवलप किया है ये देख लेते हैं। पहले इसका आंसर देखता हूँ। इसका आंसर है B, C V R D E, ठीक है। इन्होंने डेवलप किया है landing gear system. Landing gear system क्या होता है उसको मैं आपको आगे बताऊंगा। यूएवी क्या है मैंने उसका फुल फॉर्म बता दिया। अब सी वी आर डी क्या है उसके बारे में बताता हूँ। सी वी आर डी का फुल फॉर्म होता है combat vehicle research and development establishment, ठीक है। It is the main D R D O lab involve in the development of armoured fighting vehicles, tanks, automotive, electronics and many other. तो इस जो ये सी वी आर डी है ये एक लैब है, डी आर डी ओ के अंडर काम करता है। जो आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स होते हैं, टैंक्स होते हैं, ऑटोमेटिव इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, उनके लिए उन पर रिसर्च का काम करता है, उनमें कुछ प्रॉब्लम ना आए उनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, बहुत सारी चीज़ें बनाता है। इसकी जो स्थापना है वो 26 मार्च 1975 में की गई। इसके जो डायरेक्टर हैं प्रेजेंट में श्री वी बालामुरुगन हैं।
लोकेशन इसकी क्या है? एवडी चेन्नई है, ठीक है। अब ये तो हुआ सी बी आर डी के बारे में। अब हम जानेंगे लैंडिंग गियर सिस्टम के बारे में। देखिए लैंडिंग गियर सिस्टम को समझाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पिक्चर दी है काफ़ी, ठीक है। इस पिक्चर में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक आपको एयरक्राफ्ट दिख रहा है, ठीक है। इसमें देखिए तीन व्हीकल हैं, एक दो तीन, ठीक है। ये पहला है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये तीन व्हीकल दिख रहे हैं आपको। अब यहाँ पर देखिए उसी व्हीकल को हमने यहाँ पर अलग से पिक्चर में दिखाया है। यहाँ पर देखें आप, ये पह-, ये वाला जो साइड वाला व्हीकल है, ये वाला, इसको बोलते हैं पोर्ट साइड एम एल जी। अब एम एल जी क्या है, ठीक है, एम एल जी मीन्स होता है मेन लैंडिंग गियर, ठीक है, मेन लैंडिंग गियर, ठीक है। अब मेन लैंडिंग गियर एक ये है, इसमें एक ही मेन लैंडिंग गियर है नहीं, इसमें दो हैं। देखिए एक तो ये हो गया और एक तो ये, मतलब पीछे की तरफ दो होते हैं और सामने की तरफ एक होता है। इसको बोलते हैं N L G, nose landing gear, ठीक है। एन एल जी में ही स्टीयरिंग होती है, एन एल जी ही पूरा कंट्रोल करता है इसकी स्टीयरिंग और इसको दिशा गाइड करता है, ठीक है। और यहाँ से इन दोनों से सपोर्ट मिलता है और इनको पूरा ऑपरेट कौन करता है, ये हाइड्रोलिक सिस्टम, ये हाइड्रोलिक बेस्ड होता है, इसी से इस पर ब्रेक लगती है, इसमें पावर सप्लाई होती है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा वर्क। अब देखिए ये लैंडिंग गियर सिस्टम क्यों ज़रूरी है, इसके बारे में जानना ज़रूरी है। लैंडिंग गियर सिस्टम इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे ही आप कोई भी एरोप्लेन या एयरक्राफ्ट लैंड कराते हो तो नीचे तो वो नीचे उसको व्हीकल चाहिए होगा, नीचे व्हीकल चाहिए तो उसके लिए ये लैंडिंग गियर सिस्टम लगाना ज़रूरी होता है, ठीक है। इसके बिना वो क्रैश कर जाएगा, ठीक है। तो ये सारा सिस्टम था जो मैंने आपको बताया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Geological Survey of India has found promising concentration of concentration of vanadium in which state. अब देखिए जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने हाल ही में प्रोमिसिंग कंसंट्रेशन ऑफ वेनेडियम के कंसंट्रेशन की पुष्टि की है, किस स्टेट में की है, किस विच स्टेट मीन्स किस स्टेट में की है। तो ये इसका जो आंसर है सी ऑप्शन, अरुणाचल प्रदेश में इसकी पुष्टि की गई है। हाँ जी, वेनेडियम एक गेम चेंजर हो सकता है हमारे देश के लिए। अगर वेनेडियम अरुणाचल प्रदेश में काफ़ी मात्रा में मिला तो हमारा देश काफ़ी आगे बढ़ सकता है। वेनेडियम से काफ़ी बेनिफिट है, जैसे चाइना में वेनेडियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो जो चाइना से लगे बॉर्डर हैं, चाइना से लगे बॉर्डर अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश में भी वेनेडियम के होने के चांस हैं, ऐसा माना जा रहा है। अभी तो पूरा डिटेल में इसका आया नहीं है कुछ, लेकिन है पूरा चांस। इसीलिए जो चाइना है इस पर काफ़ी फोकस करता है कि अरुणाचल प्रदेश हमारा पार्ट है, ऐसा बोलता रहता है, क्योंकि लालची है चाइना, उसे पता है यहाँ पर काफ़ी खान खदान है।
ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा आपका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which country has released its next generation Jiang H twenty stealth bomber? तो इसका जो राइट आंसर है वो चाइना है। चाइना ने ही रिलीज किया है next generation Jiang H twenty stealth bomber. ठीक है, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which state has started the free bus service for women and senior citizen under the Bhraman Sarathi scheme? तो भ्रमण सारथी स्कीम के अंतर्गत वुमेन और सीनियर सिटीजन्स, ठीक है, ये जो बस सर्विस है वो फ्री प्रोवाइड की गई है किस स्टेट के द्वारा? तो ये इसका राइट आंसर है आसाम। आसाम के सोनोवाल जी ने, सीएम जो सर्बानंद सोनोवाल हैं, उन्होंने इसका इनॉग्रेशन अभी हाल ही में किया है। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे पिक्चर में ये पिंक सिटी बस हैं, ये 25 बसेस हैं जो उन्होंने इनाग्रेट की हैं, लॉन्च की हैं। किसके लिए? स्पेशली वुमन और सीनियर सिटीजन के लिए। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Nitin Gadkari has launch an innovative eco friendly and non toxic paint. Nitin Gadkari ji ने हाल ही में eco friendly and non toxic paint को लॉन्च किया। What is the name of the paint? अब पेंट का नाम क्या है? पेंट का नाम देखिए, सीधी सी बात, खादी प्राकृतिक पेंट है। और यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हैं इसके बारे में जो मैंने डिटेल में दिखाया आपको। इस पिक्चर के माध्यम से आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। अष्टलाभ, ठीक है, India first cow dung paint, ये भारत की गाय के गोबर से बना हुआ पेंट है। इसका फ़ायदा क्या है? ये एंटीबैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, इको फ्रेंडली है, नेचुरल थर्मल इंसुलेटर है, कॉस्ट इफेक्टिव है, free from heavy metals, non toxic है, कलरलेस है। इतने सारे फीचर्स हैं इस पेंट में। और ये इको फ्रेंडली, जो इको फ्रेंडली का आजकल पूरी दुनिया में वो चल रहा है कि पॉल्यूशन को कम किया जाए, इको फ्रेंडली बना जाए, तो उसकी तरफ ये एक बहुत भी अच्छी पहल है खादी प्राकृतिक पेंट का, जिसका यूज हम इंडिया में काफ़ी अच्छी तरीके से करेंगे। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दसवां क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, from which country India has rented the drones and naval weapons. तो देखिए किस कंट्री से भारत ने ड्रोन और नोवल वेपन्स उधार लिए हैं, मतलब रेंटेड, मतलब लीज पे लेना जिसको बोलते हैं, तो ये है यूएसए। यूएसए से हाल ही में हमने ये वेपन्स जो ड्रोन्स हैं, नवल वेपन्स हैं, ये उधार लिए हैं। अब ये क्यों लेने पड़े? क्योंकि देखिए अभी जो तनाव चल रहा है चाइना के साथ लद्दाख बॉर्डर पे, तो वहाँ पर ड्रोन्स काफ़ी अहम भूमिका निभाएंगे और भी जगह पर जो है ड्रोन्स का यूज़ किया जाता है। तो हाल ही में इतना जल्दी तो हम अपना खुद का बना नहीं सकते, इसलिए हमें वहाँ से और ख़रीद भी नहीं सकते क्योंकि हमारा एक लिमिटेड, लिमिटेड बजट है, रक्षा बजट है, उसी के अंडर में काम करना है। तो हमें अगर रेंट पे मिल जा रहा है और हमारा आपूर्ति हो जा रहा है तो इससे अच्छा क्या है, ना होने से अच्छा है कुछ हो, तो इसलिए हम रेंट पे उठाते हैं। तो यूएसए से लिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे ही पूछूंगा, आपको ज़रूर अटेम्प्ट करना है, इसे कमेंट में आपको आंसर करके बताना है, ठीक है। तो Sea Vigil 21 is a defence exercise undertaken by which country? Sea Vigil 21 ये एक डिफेंस एक्सरसाइज है, किस कंट्री के द्वारा की गई, की जा रही है या की गई है, वो आपको आंसर कमेंट में देना है। मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं, अगर नहीं आ रहा तो भी बताएं, अगर आ रहा है तो पूरा डिटेल में बताएं। आपका नाम यहाँ पे मैं डिस्प्ले करके बताऊंगा ज़रूर अगले वीडियो में। तो आज की वीडियो में यही सारा ही क्वेश्चन थे जो मैंने आपको बताए हैं। अगर अच्छे लगे हों तो कमेंट करके बताओ और लाइक ज़रूर करो। आज का जो टारगेट लाइक रहेगा वो है 50 लाइक। 50 लाइक मुझे चाहिए भाई, आप ज़रूर लाइक वाले बटन को ज़रूर दबाओ अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो। तो आज की वीडियो में इतना ही, टेक केयर।